Hello and welcome friends to our channel Pharma Wins. दोस्तों आज हम लोग आइसोटोनिक सॉल्यूशंस टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं जो कि physical pharmaceutics B pharma 3rd semester का ये जो सब्जेक्ट है उससे रिलेटेड ये टॉपिक है। तो दोस्तों ये टॉपिक मैं बहुत ही आसानी से आप सबको बहुत ही कॉन्सेप्ट के साथ समझाने वाला हूं, तो इस वीडियो को शुरू से लास्ट तक पूरा ज़रूर देखिएगा। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ घंटी का बटन दबाकर ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर लीजिए। दोस्तों ये वीडियो बहुत ही अच्छा होने वाला है, तो वीडियो को अभी लाइक कर दीजिए। चलिए टॉपिक स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं कि आइसोटोनिक सॉल्यूशंस के बारे में। आइसोटोनिक होता क्या है? देखिए आइसो का मतलब होता है सेम, टॉनिक का मतलब होता है टोनिसिटी। वो सॉल्यूशंस जिनकी सेम टोनिसिटी हो हमारे बॉडी फ्लूइड्स की तरह, उन्हीं को हम कहते हैं आइसोटोनिक। अब किस तरीके के सॉल्यूशन को हम कह सकते हैं आइसोटोनिक? वो सभी सॉल्यूशन जिसमें 0.9% सोडियम क्लोराइड जो है वो प्रेजेंट हो, उसे हम कह सकते हैं कि वो ब्लड प्लाज्मा के हमारे इक्विवेलेंट है, मतलब आइसोटोनिक है हमारे ब्लड प्लाज्मा के, अगर हम उसमें कंपेयर करें तो। और इसी को हम जो है स्टैंडर्ड मान लेते हैं। अगर 0.9% सोडियम क्लोराइड से किसी सॉल्यूशन में कॉन्सेंट्रेशन कम हो, कोई ऐसा सॉल्यूशन जिसमें 0.9% सोडियम क्लोराइड से क्वांटिटी कम, अ, हो, तो वो कहलाएगा हाइपोटोनिक। और जिसमें वो सॉल्यूशन जिसमें 0.9% सोडियम क्लोराइड से भी ज़्यादा क्वांटिटी हो सोडियम क्लोराइड की, तो उसे हम कहेंगे हाइपरटोनिक। तो दोस्तों ये मेनली तीन तरीके के जो सॉल्यूशंस हैं जो Buffered Isotonic Solution में हम लोग स्टडी करते हैं। एक तो आइसोटोनिक, दूसरा हाइपरटोनिक और तीसरा हाइपोटोनिक। तो I hope ये तीनों ही बातें आपको क्लियर हो गई होंगी कि तीनों में क्या डिफरेंस है। मैं एक बार शॉर्ट में फिर से आपको बता देता हूं कि ये जो आइसोटोनिक होते हैं सॉल्यूशंस, वो हमारे स्टैंडर्ड हम उन्हें मान लेते हैं, क्योंकि आइसोटोनिक सॉल्यूशन का होना बहुत ज़रूरी है। अब मैं आपको यहाँ पे कॉन्सेप्ट समझा दूं। देखिए जो भी सॉल्यूशन हमें, जैसे कोई भी फार्मास्यूटिकल मैन्युफैक्चरर होते हैं तो कोई भी डोजेस फॉर्म या कोई भी फॉर्मुलेशन बनाते हैं, खास तौर से वो जो कि पेरेंटल डोजेस फॉर्म होते हैं या ऑप्थेल्मिक, ऑप्थेल्मिक मतलब आँख से रिलेटेड जो प्रोडक्ट्स होते हैं, उनमें ये, अ, मोस्ट इम्पॉर्टेंट रिक्वायरमेंट होती है कि वो सॉल्यूशन कैसे होने चाहिए, आइसोटोनिक सॉल्यूशन, क्योंकि जैसे एक एग्जांपल मैं आपको बताऊं, जो हम आई ड्रॉप्स वगैरह इस्तेमाल करते हैं तो आंखों में हम आई ड्रॉप डालते हैं, अगर हमारा वो सोल्यूशन अगर आइसोटोनिक नहीं होगा तो हमारी आंखों में बहुत ज़्यादा इरिटेशन हो सकती है, हमारी आंखों में बहुत ज़्यादा जलन हो सकती है, बहुत ज़्यादा जो है वो टीयर्स हो सकते हैं। तो मतलब कोई ना कोई इस तरीके की प्रॉब्लम उसमें जो है वो हो सकती है। इसकी वजह से क्या होता है कि लैक्राइमल फ्लूइड जो होता है आँख में, ठीक है, तो उसके इक्विवेलेंट जो है इनका क्या किया जाता है, इस तरीके के सॉल्यूशंस बनाए जाते हैं कि वो आइसोटोनिक हो हमारे बॉडी फ्लूइड्स की तरह। ऐसे ही दूसरा एग्जाम्पल, अगर हम ब्लड प्लाज्मा की बात करें तो ब्लड के इक्विवेलेंट जो सॉल्यूशन जो कि ब्लड प्लाज्मा के इक्विवेलेंट उनकी टोनिसिटी होती है वो कहलाते हैं आइसोटोनिक, ठीक है। ऐसे ही अगर कॉन्सेंट्रेशन 0.9% सोडियम क्लोराइड से ज़्यादा कॉन्सेंट्रेशन है किसी सॉल्यूशन में तो उसे हम कहते हैं हाइपरटोनिक, और इससे अगर क्वांटिटी कम है तो उसे हम कहते हैं हाइपोटोनिक। चलिए और डिटेल में हम लोग डिस्कस करते हैं ताकि आपको सारी चीज़ें जो है वो बहुत ही आसानी से आज इस वीडियो में सारा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए। तो दोस्तों बस वीडियो को आप ज़रूर पूरा देखिएगा शुरू से लास्ट तक। आप ये समझ लीजिए कि आप क्लासरूम में बैठे हुए हैं और 10 से 15 मिनट में आपको ये टॉपिक बिल्कुल अच्छे से और आसानी से पूरी तरह समझ आ जाएगा। तो अब बात करते हैं कुछ और बेसिक कॉन्सेप्ट की। सबसे पहले हम लोग जान लेते हैं कि ऑस्मोसिस जो है वो क्या होता है। The diffusion of solvent molecule from a region of lower solute concentration to a region of higher solute concentration through a semi permeable membrane. मतलब डिफ्यूजन का मतलब यहाँ पर है किसी भी सॉल्वेंट मॉलिक्यूल का डिफ्यूजन, एक बीच में एक हमने सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन एक लगा दी, अगर हमने कोई एक कंटेनर ले लिया उसमें हमने बीच में एक क्या लगा दी, सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन लगा दी, उसके एक तरफ जो है वो है जैसे एक तरफ सॉल्यूट का जो, जो भी सॉल्यूट और सॉल्वेंट आप सभी लोग जानते हैं, मैं फिर भी बता देता हूँ। सॉल्यूट वो होता है जैसे सॉलिड पार्टिकल होते हैं उन्हें हम सॉल्यूट कहते हैं, और जो सॉल्वेंट होता है वो लिक्विड जिसमें कि वो सॉल्यूट पार्टिकल घुलते हैं उसे हम कहते हैं सॉल्वेंट, ठीक है। तो जब कोई सॉल्यूट किसी सॉल्वेंट में घुल जाता है तो वो क्या बन जाता है, सॉल्यूशन। Very good. तो अब यहाँ पे हम वही बात कर रहे हैं कि ऑस्मोसिस में हो, होता क्या है कि लोअर कंसंट्रेशन से हायर कंसंट्रेशन की तरफ जो है क्या होता है, सॉल्वेंट मॉलिक्यूल मूव करते हैं through a semi permeable membrane. देखिए इसमें लिखा हुआ है diffusion of solvent molecule from a region of lower solute concentration. जैसे एक तरफ किसी सॉल्यूट के कॉन्सेंट्रेशन कम है उसका मूवमेंट होगा, सॉल्वेंट मॉलिक्यूल का मूवमेंट होगा किस तरफ, जहां पर हायर सॉलिड कॉन्सेंट्रेशन होगी। सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन क्या होती है, वो मेम्ब्रेन जो कि अलाउ करती है सॉल्वेंट मॉलिक्यूल्स को पास होने के लिए, लेकिन जो डिसॉल्व्ड सबस्टेंसेस हैं उनको वो जो है पास नहीं होने देती है, रोक देती है उनको एक ही तरफ।
Excess of solvent molecule passing in one direction creates a pressure called osmotic pressure. अब जैसे सॉल्वेंट मॉलिक्यूल की जो एक्सेस मतलब ज़्यादा मात्रा है, ठीक है, और वो पास होती है एक ही डायरेक्शन में, तो वो क्या करती है, क्रिएट करती है एक प्रेशर, एक तनाव, ठीक है, सॉरी तनाव नहीं दाव, एक प्रेशर जो है वो क्रिएट करती है, उसी को हम कहते हैं osmotic pressure. तो ये छोटे-छोटे कुछ कॉन्सेप्ट्स थे, कुछ टर्म्स थे, I hope ये भी आपको समझ आ गए होंगे। अब चलिए इस डायग्राम के थ्रू हम लोग आगे और भी अच्छे से समझ लेते हैं इस टॉपिक को। अब देखिए ये बीच में एक, एक कंपार्टमेंट है और इसके बीच में हमने क्या लगा दिया, सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन। ये जो आप देख रहे हैं येलो कलर की, ये डैश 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 की तरह ये जो स्ट्रक्चर आप देख रहे हैं, ये है सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन, ठीक है। और इस तरफ लेफ्ट हैंड साइड में आप देखिए जो लाइट ब्लू कलर के मॉलिक्यूल्स हैं वो हैं वाटर मॉलिक्यूल, और इस तरफ जो ग्रीन कलर के आप मॉलिक्यूल्स देख पा रहे हैं वो हैं सुक्रोज के मॉलिक्यूल्स। तो अब ये सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन के थ्रू जो है वो मॉलिक्यूल्स का मूवमेंट होता है। अब देखिए यहाँ पर हम ब्लड सेल्स के टर्म्स में isotonic solution और बाकी सॉल्यूशन को हम लोग समझ लेते हैं। ये तीनों तरीके के सॉल्यूशन हाइपरटोनिक, आइसोटोनिक और हाइपोटोनिक, तीनों के केस में क्या होता है अगर हम ब्लड सेल की बात करें तो आरबीसी पे क्या इफेक्ट पड़ता है तीनों तरीके के सॉल्यूशंस का। देखिए अगर सॉल्यूशन, कोई भी सॉल्यूशन जो कि हाइपरटोनिक होगा तो उसमें क्या होगा कि जो सेल्स हैं, जो आरबीसी हैं, रेड ब्लड सेल्स, वो श्रिंक हो जाएंगी, मतलब सिकुड़ जाती हैं, ठीक है, जिसकी वजह से क्या हो जाता है, उनकी जो मॉर्फोलॉजी है वो चेंज हो जाती है। दूसरा जो हाइपोटोनिक कंडीशन होती है, हाइपोटोनिक में क्या होता है, हाइपोटोनिक में जो आरबीसीज हैं उनके अंदर क्या होता है कि वो स्वेल कर जाती हैं, आरबीसी स्वेल कर जाती हैं। अगर जो हाइपोटोनिक सॉल्यूशन में अगर हम आरबीसी को डाल दें तो वो क्या हो जाएंगी, स्वेल हो जाएंगी, फूल जाएंगी और कैसे वो बस्ट हो जाएंगी, ठीक है। जैसे कि एक एग्जांपल मैं आपको देता हूँ, जैसे अगर आप किशमिश ले लीजिए, किशमिश को अगर आप पानी में डाल देते हैं रात में, तो आप ग्लास में अगर आपने जो है वो कुछ किशमिश डाल दी और आप उसको सुबह देखेंगे तो सुबह आपको क्या देखने को मिलेगा कि वो किशमिश क्या हो जाएगी, फूल जाएगी, मतलब स्वेल कर जाएगी। यही होता है ना। तो ऐसे ही अगर हम कहें कि उसी को, अगर आप उसी किशमिश को बहुत ही ज़्यादा कॉन्सेंट्रेटेड अगर शुगर सॉल्यूशन में आप उसको डाल दें तो वो क्या होगा, वो थोड़ा सा सिकुड़ जाएंगे, मतलब वो क्या है, पेनिट्रेट ही नहीं कर पाएगा, वो बाहर वाला जो सॉल्वेंट है, सॉल्वेंट मॉलिक्यूल उसमें पेनिट्रेट ही नहीं कर पाएंगे। तो होगा क्या कि वो स्वेल नहीं करेंगी, बस्ट नहीं होंगी, क्योंकि हाइपरटोनिक में कॉन्सेंट्रेशन जो है वो ज़्यादा होती है।
और इन दोनों के बीच में जो एक अगर ऑप्टिमम हम कॉन्सेंट्रेशन की बात करें तो वो होती है आइसोटोनिक सॉल्यूशन की। आइसोटोनिक सॉल्यूशन में क्या होता है दोस्तों, 0.9% सोडियम क्लोराइड, जबकि हाइपरटोनिक में क्या होता है, 0.9% से ज़्यादा सोडियम क्लोराइड होता है। और Hypotonic solution में क्या होता है, 0.9% सोडियम क्लोराइड जो है 0.9% से कम होता है सोडियम क्लोराइड की कॉन्सेंट्रेशन। तो ये डिफरेंस तीनों में आपको समझ आ गया होगा। अब आगे हम लोग बात करते हैं, ये जो मैंने आपको बताया अभी जस्ट वही यहाँ पर इस डायग्राम के थ्रू भी आप देख सकते हो। जैसे क्या होगा कि Hypotonic solution में क्या होगा, सेल क्या होगी, सॉइल करेगी और इस तरीके से लाइज्ड हो जाएगी, मतलब बस्ट हो जाएगी, फट जाती है। ऐसे ही आइसोटोनिक सॉल्यूशन में क्या होता है, इक्विलिब्रियम स्टेट होती है, दोनों तरफ कॉन्सेंट्रेशन जो है वो इक्वल होती है, जिसकी वजह से वो एग्जैक्ट शेप में रहती है, मतलब उसमें कोई चेंजेस नहीं आते हैं। जबकि Hypertonic solution में क्या हो जाता है, सेल का श्रिंकेज हो जाता है, सिकुड़ जाती है सेल। अब हम लोग बात करते हैं कि आइसो ऑस्मोटिक सॉल्यूशंस क्या होते हैं। वो सॉल्यूशन जिनमें सेम osmotic pressure होता है उन्हें हम क्या कहते हैं, आइसो ऑस्मोटिक सॉल्यूशन। लेकिन ये ज़रूरी नहीं है कि सभी आइसो ऑस्मोटिक सॉल्यूशंस आइसोटोनिक हों। और एक होते हैं पैराटोनिक सॉल्यूशंस, सॉल्यूशंस जिनमें अलग-अलग जो है osmotic pressure होता है, डिफरेंट डिफरेंट osmotic pressure वाले सॉल्यूशंस को क्या कहा जाता है, पैराटोनिक सॉल्यूशंस। अब हम लोग बात करते हैं कि कौन-कौन से मेथड जो है वो इस्तेमाल होते हैं आइसोटोनी को एडजस्ट, आइसोटोनिसिटी को एडजस्ट करने के लिए। तो बहुत सारे मेथड्स हैं, मेथड्स फॉर एडजस्टिंग आइसोटोनिसिटी। तो ये हम लोग जो है वो अपने नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो इसी वीडियो का पार्ट टू मैं बहुत जल्दी आप लोगों के लिए अपलोड करूंगा। तो दोस्तों ये हम लोगों ने डिस्कस कर लिया। I hope ये सारे कॉन्सेप्ट्स आपको समझ आ गए होंगे आइसोटोनिक सॉल्यूशन से रिलेटेड। तो दोस्तों वीडियो को अभी लाइक कर दीजिए और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर पाया तो हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you for watching this video.